तो फ्रेंड्स आज तारीक हो चुकी 28 जन्वरी आज एक बार फिर से IPL को लेकर IPL ओक्षन को लेकर IPL की ट्रेडिंग विंडो को लेकर कुल 8 बड़ी ख़बरे 8 बड़े अपडेट्स निकल कर आए है मैं इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करूँगा आपको बताऊंगा क् कौन सी 8 बड़ी ख़बरे और कौन से 8 बड़े अपडेट्स निकल कर आए तो ओवरॉल IPL को लेकर IPL ओक्षन को लेकर और सबी IPL टीमों को लेकर काफी इंट्रस्टिंग और काफी इंपोर्टेंट ये वीडियो होगी तो आप इस वीडियो को अंत जरूर देखिएगा ले से पहले मिलती रहे तो फ्रेंक्स अब बात करते जो आज 8 बड़ी ख़बरे निकल कर रही इनमें जो सबसे हैं पहली बड़ी ख़बर निकल कर आती है वह आती है IPL ओक्षन को लेकर दरा सलब फाइनली BCCI की तरफ से और IPL गवर्निंग काउंसिल की तरफ से IPL ओक्षन की ड इन ओक्षन होगा 18 फर्वरी को हमें completely पूरी तरीके से IPL का ओक्षन देखने को मिलेगा इसके बाद बात करते हैं दूसरी बड़ी ख़बर की तो जो दूसरी बड़ी ख़बर निकल कर आती हुआती है IPL ओक्षन की वेन्यो और टाइमिंग को लेकर दरासल BCCI आई ने आई BCCI ने कन्फर्म कर दिया है कि इस साल का ओक्षन चिन्नाई में कंड़क्ट कराया जाएगा और ओक्षन लगबग शाम साड़े तीन बजे से लेकर रात साड़े दस बजे तक चलेगा हाला कि अभी तक टाइमिंग कन्फर्म नहीं हुए लेकिन एक्सपेक्टेड ये बताया जा रहा है कि IPL ओक्षन शाम साड़े तीन बजे से लेकर रात साड़े दस बजे के बीच चलेगा कुछ इस तरीके से IPL ओक्षन हमें देखने को मिलेगा और कुल साड़े तीन सो प्लियर्स ओक्षन का भाग होंगे और आने वाले कुछी दिनों नहीं सभी प्लियर्स के लि प्लानिंग में लग चुकी ओक्षन की तैयारिया शुरू कर चुकी है और यहापर ओक्षन की प्लानिंग ओक्षन की तैयारियों के सिलसिले में पंजाब की टीम ने अपने तीन तार्गेट प्लियर्स के नाम बताई है जिन प्लियर्स को ये टीम ओक्षन में तार्गेट क ये टीम 11 क्रोड रूपे गलेन मैक्सवेल को देती थी इसी वजह से इस टीम ने मैक्सवेल को रिलिस कर दिया है और आक्शन में ये टीम 3-4 क्रोड तक मैक्सवेल को दुबारा खरीदने का प्रियास करीगी ताकि इस टीम के मिडल ओर में अच्छा खासा बल्लेबाज आ सके इसके लावा क्रीस मोरिस को भी ये टीम ओक्शन में खरीदने का ट्राई करीगी ताकि इस टीम को एक अच्छा खासा गेंदबाज मिल जाए और एक फिनिशन मिल जाए जो की नमबर 6 नमबर 7 पर आकर आकरी के कुछ और में अच्छी खासी बल्लेबाजी कर सके और उमेश आदो को पर्चेस करने का ट्राई करीगी ना सिर्फ ये टीम बल्कि और भी काफी सारी टीम है अब उमेश आदो के पीचे ओक्शन में जाएगी तो अब ये देखना काफी इंटरस्टिंग होगा क्या गिर पंजाब की टीम ने जिंजिन प्लियर्स को तार्गेट किया है उ जो चोती बड़ी ख़बर निकल कर आती है आकाश चोपडा की तरफ से दरासल आकाश चोपडा ने राजस्तान डोल्स की टीम को लेकर राजस्तान डोल्स की टीम की ओक्शन की स्टेटिजी को लेकर एक बड़ा या पर स्टेटमेंट दिया है इनों राजस्तान डोल्स की ट परिदना चाहिए जैसे इस टीम के पास Already England के काफी अधिक प्लियर इस टीम के पास जोस बटलर, बैन इस्टोक्स और जोफर आर्चर के रूप में Already तीन England के काफी वर्ड क्लास प्लियर इस टीम के पास मौजूद है इसके अलावा गर ये टीम डेविड मलान को और अपनी टी टीम के लिए किया है और दुनिया के वह No.1 T20 बन्लेबाज बन चुके है तो यहाँ पर आकास चोपडाने तो अपनी तरफ से राजस्तान रोल्स की टीम को सजिशन दिया है कि ओक्शन में स्टेवन स्मित की जगा या तो डेविड मलान को पर्चेस किया जाए या फिर जेस इसके बाद बात करता है पाचवी बड़ी खबर की तो जो पाचवी बड़ी खबर निकल कराती हो आती है IPL की ट्रेडिंग विंडो को लेकर दरासल IPL 2021 के सीजन के लिए अब तक 3 ट्रेड्स हो चुकी है और आने वाले कुछ दिनों में और भी काफी सारी ट्रेड्स देखन 11 फरवरी को इस साल की ट्रेड विंडो क्लोज होगी 11 फरवरी को शाम 5 बजे हमें ट्रेड विंडो क्लोज होती हुई जिगी कि शाम 5 बजे के बाद कोई भी ट्रेड नहीं होगी इससे ये पता चलता है कि वह आने वाले कुछ दिनों में हमें बड़ी बड़ी ट्रेड्स द करना हो का 11 फर्वरी को ये विंडो भी क्लोज हो जाएगी तो 11 फर्वरी को या पर ट्रेड विंडो क्लोज होगी 11 फर्वरी को या पर ओक्षन में नाम आने वाले प्लियर्स की या पर लिस्ट भी बी सी से अनौंस कर देगी इसके बाद अगर हम बात करें या पर छटी ख़बर निकल कर आती हूँ आती है पंजाब की तरप से दरासल पंजाब की टीम ने हैधराबाद के ओल रांडर मौमद नभी की ट्रेड को लेकर उनके साथ कॉंटेक्ट किया था है धराबाद की टीम के साथ कॉंटेक्ट किया था और नभी ने हैधराबाद की टीम से कर चुकी है और पंजाब की टीम के पास इतने अधिक पैसे होने के कारण अब पंजाब की टीम 4-5 करोड में नभी को ट्रेड करके ओक्षन से पहले अपनी टीम में इंक्लूर कर सकती है काफी हाइली चांसे बन चुके है और अब यह हो सकता है कि आई पिल 2021 के सीजन में मौब नभी पंजाब की तरब से खेलते वेदी के वैसे आप कमेंट करके बती है आपके पंजाब की टीम को आकिरी ने ट्रेड करके अपनी टीम में इंक्लूर करना चाहिए या फिर नहीं इसके बाद बात करते है सात्वी बड़ी खबर की तो जो सात्वी बड़ी खबर निकल कर आती है वो आती है सोरव गांगुली को लेकर दरासल सोरव गांगुली को यहाँ पर 20 दिन पहले हार्ट अटेक आया था इसके बाद इन्हें होस्पिटल में एडमिट किया गया था और इनकी एक सरजरी होने के बाद यह रिकवर होकर अपने घर लोट चुके थे लेकिन कल शा सामान ये बताई जारी है लेकिन इनके अब दूसरी सरजरी होगी जापर एक सरजरी इनकी ओल्रेडी हो चुकी है और अब दूसरी सरजरी होगी उसके बाद दो दिन के रेस्ट के बाद यह अपने गर जा सकते है और दो सपते के रेस्ट के बाद दुबारा से यह दुबार 2021 के सीजन के वेन्यू को लेकर BCCI ने सभी टीमों को यापर एक बड़ी स्टेटमेंट दे दी है BCCI ने बता दिये कि सभी टीमों को ओक्षन में यापर इंडियन कंडिशन के अकोडिंग स्कुरेड बिल्ड करना होगा क्योंकि IPL 2021 का सीजन हमें इंडिया में देखने को मिलेगा BCCI ने कनफर्म कर दिया है जापर पिचले साल IPL भारत से बाहर चला गया था इससे काफ़ी सारी टीमों को नुक्सान हुआ था टीमों ने भारत की कंडिशन के अकोडिंग अपने स्क्वेड बिल्ड किये थे लेकिन इस बार BCCI ने सभी टीमों को बता दिये कि IPL भारत में होगा और मोस्ट लाइकली मुंबई पुने एहमदाबाद जैसी लोकेशन पर इन स्टेडियम में हमें IPL 2021 का सीजन देखने को मिलेगा वैसे आप कमेंट करेंगे बती ही आपके कोडिंग IPL भारत में होने से आकिर कौन-कौन सी टीमों को सबसे अधिक फाइदा होगा सबसे अधिक बेनेफिट होगा इसके साथ ही हमारी इस वीडियो करे लाइको और चेनल को जुरूर करे सब्सक्राइब